Hello guys, welcome to my channel education tech point. Guys आज हम स्टार्ट कर रहे हैं कंप्यूटर विज्ञान मीन टू से कंप्यूटर साइंस, और ये क्लास टेंथ UP board की है, अध्याय वन है। तो अध्याय वन का मैं पहली मैटर बता दूँ अध्याय वन मैंने कैसे लिया हुआ है। आप देख सकते हो मैंने यहाँ सिलेबस लिया हुआ है। इस सिलेबस में हमारा फिफ्टीन नंबर का कंप्यूटर और संचार आता है। तो इसमें प्राथमिक संचार मॉडल, संचार के माध्यम और कम्युनिकेशन मीडिया, ये तीनों को मैंने एक करके ले लिया है क्योंकि सारे क्वेश्चंस एक दूसरे पर डिपेंड है यहाँ पर, तब जाके एक पूरा चैप्टर कंप्लीट होता है। यहाँ तीन अलग चैप्टर को मैंने एक में एडजस्ट कर दिया है। एडजस्ट मीन टू से मैंने इसमें सारे क्वेश्चंस दे दिए हैं और काफ़ी लॉन्ग वीडियो नहीं बनेगी यहाँ पे, शॉर्ट में ही काम हो जाएगा। तो सबसे पहले मेरे तरीके को समझिए, मेथड को समझिए कि मैं क्या कराना चाह रहा हूँ और क्या किस तरह ये आपको बेनिफिट होने वाली है। और एक बता दूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो सबसे पहले बता दें कि मैंने ये टॉपिक प्राथमिक संचार मॉडल एवं संचार के माध्यम मैंने एक ही में ले लिया और इसमें मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराऊंगा और जिसमें उनका हल भी होंगे। तो सबसे पहले चलिए आगे चलते हैं और आगे देखते हैं कि सबसे पहले विस्तृत उत्तरीय प्रश्न है। तो विस्तृत उत्तरीय प्रश्न में मैंने कुछ इस तरीके से इनको लिया है कि आपके इसमें विस्तृत भी आ जाएंगे, अति लघु और लघु भी आ जाएंगे और साथ के साथ बहुविकल्पीय प्रश्न भी आ जाएंगे। तो गाइज आगे चलने से पहले मैं सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ के साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें। तो चलते हैं अपने सीधे टॉपिक पर और बात करते हैं कि सबसे पहले मैंने यहाँ क्लियर किया है प्राथमिक संचार मॉडल क्या है, इसकी कार्यविधि का सचित्र वर्णन कीजिए। देखो ये कई बार आया है और जरूरी नहीं कि यही आ जाए, यानी संचार मॉडल ही आ जाए तो आप इसी को लिख देना, नंबर नहीं कटेंगे। तो लिखने का थोड़ा आइडिया भी है क्या है लिखना है हमें, चलिए बात करते हैं। तो प्राथमिक संचार लिया है मैंने। तो प्राथमिक संचार मॉडल यह समझने में मदद करता है कि संचार कार्य कैसे किया जा सकता है। संचार का मतलब है कोई सूचना कैसे भेजी जा सकती है। तो मॉडल का उपयोग व्यावसायिक कंपनियों और अन्य कंपनियों द्वारा उनके संचार को बढ़ावा, मतलब एक कंपनी से दूसरी कंपनी में मैसेज को देना है, इसको बढ़ावा करना है। बढ़ावा का मतलब है कि जल्दी से काम हो जाए हमारा। उनके विकल्पों का पता लगाने और कंपनियों की स्थिति का मूल्यांकन करने के लिए किया जाता है। तो प्राथमिक संचार मॉडल इस प्रकार है, मैंने इसका डायग्राम भी बनाया है। सबसे पहले प्रेषक है, मैं सब बताऊंगा प्रेषक क्या है, संदेश, प्रेषक संदेश भेज रहा है, संचार माध्यम क्या है और प्राप्त और प्रोटोकॉल क्या है, प्राप्तकर्ता क्या है। तो मैं यहाँ पे पहले बता दूं कि ये लाइन जा रही है, जो मैसेज जा रहा है ये प्रोटोकॉल है, मैंने संदेश का नाम दे दिया है क्योंकि प्रेषक ने कोई संदेश भेजा है। तो चलिए आगे की तरफ चलते हैं और देखते हैं क्या क्या है। प्राथमिक संचार मॉडल के निम्नलिखित अवयव होते हैं। प्रेषक मैंने ऊपर बताया था, संदेश आपका हो गया, संचार माध्यम भी हो गया, प्राप्तकर्ता और संचरण प्रोटोकॉल। इसमें प्रोटोकॉल्स हमारे क्या-क्या काम करेंगे। तो चलिए आगे को वन बाय वन इनको क्लियर करते चलते हैं। सबसे पहले प्रेषक। प्रेषक क्या होता है? वह व्यक्ति जिसके द्वारा संदेश भेजा जाता है प्रेषक कहते हैं। यानी आप अगर कोई मैसेज भेज रहे हो तो आप प्रेषक कहलाते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
संदेश क्या कहलाता है? संदेश तो आप लोग भी जानते हैं। वह डाटा तथा सूचनाएं जो प्रेषक द्वारा प्रेषित की जाती हैं उन्हें संदेश कहते हैं, यानी जो आप बना रहे हो वो संदेश है। उदाहरण के लिए, उदाहरण में ये कोई ध्वनि भी होती है, कोई फाइल भी हो सकती है, ईमेल भी, कोई भी हो सकता है। व्हाट्सअप के लिए सारा हो जाता है और ईमेल के लिए भी खैर यूज करते हैं इन सबको। संचार माध्यम की बात करें, ये माध्यम जिसके द्वारा डाटा का संचार किया जाता है उसे संचरण माध्यम कहते हैं। मतलब वो माध्यम जिसके द्वारा आप भेज रहे हो। देखिए आपके पास केबल है, रेडियो तरंगे हैं, माइक्रो तरंगे हैं। केबल का आगे मैं यूज बताऊंगा। मैंने कहा था कि मैंने तीन चैप्टर्स को अकॉर्डिंग टू बुक तीन या फिर दो चैप्टर को कंबाइंड कर दिया है, क्योंकि ये सब एक दूसरे से रिलेटेड है। तो माइक्रो तरंगे ये सब आगे आने वाला है। दूसरा है प्राप्तकर्ता, वह व्यक्ति जो किसी व्यक्ति द्वारा भेजी गई सूचना को प्राप्त करता है। मतलब आपको किसी ने अगर मैसेज दिया है और आप उसको प्राप्त कर रहे हो तो आप प्राप्तकर्ता कहलाते हैं। बहुत ईजी है, डेली यूज करते हैं। अब संचरण प्रोटोकॉल, देखो प्रोटोकॉल भी आगे हैं, हाल फिलहाल हम समझेंगे कि क्या है। डेटा संचरण सॉफ्टवेयर तथा उसके उपकरणों को आदेश देते हैं कि डाटा को किस प्रकार एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित करना है। सॉफ्टवेयर की सहायता से डाटा स्थानांतरण की यह विधि सामान्य भाषा में प्रोटोकॉल कहलाती है। देखो प्रोटोकॉल एक तो सामान्य भाषा में इसे भी कहते हैं और आगे भी पढ़ेंगे कि प्रोटोकॉल हमारे क्या कहलाते हैं, वो भी एक हमारा टॉपिक है। तो चलिए तो थोड़ा दूसरा क्वेश्चन कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन हमने कंप्लीट कर लिया, सेकंड क्वेश्चन में है हमारा, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट में आ जाता है और किस किस तरह से आ सकता है। संचार माध्यम क्या है, ये कितने प्रकार से होता है, सब विस्तार वर्णन कीजिए। आप संचार माध्यम पर फोकस कीजिएगा, इसको रट लीजिएगा, ऑटोमेटिक सारे क्वेश्चन के आंसर मिल जाएंगे। या डाटा संचार क्या होता है, डाटा संचार के माध्यम का विस्तार सहित वर्णन कीजिए या फिर कम्युनिकेशन के प्रकारों का उदाहरण सहित वर्णन कीजिए। संचार हो रहा है, संचार कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन माने ही संचार होता है, इसको रट लीजिए, याद कर लीजिएगा। चलिए आगे की तरफ चलते हैं और इसका आंसर लेते हैं। संचार माध्यम में डाटा संचरण, ये क्या होते हैं, डाटा को प्रेषक से प्राप्त कर्ता तक भेजने के लिए, यहाँ करता ये वाला करता नहीं है, गलती से टैप हो गया, ये वाला करता है, ओके। प्राप्तकर्ता तक भेजने के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता होती है जिसे संचरण माध्यम कहते हैं। मतलब आप नॉर्मल वे में जो हम अभी डेली यूज करते हैं कि आप व्हाट्सएप द्वारा दूसरे कैंडिडेट को मैसेज भेज रहे हो, तो आप जिस माध्यम से भेज रहे हो, हालांकि आपका माध्यम तो नेटवर्किंग माध्यम है, तो वही हमारा माध्यम कहलाता है। या फिर डाटा संचार का अर्थ है सूचनाओं का आदान प्रदान करना। इसमें सूचनाओं को सू, को सूचना तकनीकी के माध्यम से एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजा जाता है। इसके लिए विभिन्न तकनीकी का प्रयोग किया जाता है, जैसे फैक्स है, पेजर है, इंटरनेट है, या फिर कहें तो नॉर्मल वे में आपका व्हाट्सएप भी इसी में आ ही जाता है, क्योंकि डेली जो चीज़ हम यूज करते हैं उसी का एग्जाम्पल लेना तो सबसे अच्छा है। चलिए बात करते हैं, ये दो प्रकार का होता है, नंबर वन तार माध्यम, नंबर टू बेतार माध्यम। इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझिएगा। और मैं अब बता रहा हूँ कि इसमें अति लघु, लघु और हमारे ऑब्जेक्टिव मतलब बहुविकल्पीय भी आएंगे, सारे के सारे मैं एंड में बताने वाला हूँ। फोकस कीजिएगा बातों पे और धीरे धीरे करके वीडियो को देखिएगा और एंड में बहुविकल्पीय मैं क्वेश्चन आप ही से पूछूंगा जिसके आंसर आप ही को देने हैं। मैं तो दूंगा ही दूंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तार संचार माध्यम, ये फिर से गलत हो गया, संचार नहीं है संचार है। हिंदी टाइपिंग में थोड़ी मिस्टेक हो जाती है, एडजस्ट करेंगे थोड़ा थोड़ा। संचार माध्यम है, ओके। तो तार संचार क्या होता है, तो तार माध्यम, इसको हम गाइडेड मीडिया भी कहते हैं। एक बात और मैं बता दूं कि क्वेश्चन पेपर अगर आपके पास आए UP board मीन टू से कि आपको इंग्लिश में भी पेपर मिलता है, हिंदी में मिलता है। आप अगर आप हिंदी में कर रहे हैं और हिंदी में कोई शब्द समझ में नहीं आ रहा है तो आप इंग्लिश में जरूर ध्यान दीजिएगा, और इंग्लिश में समझ में नहीं आ रहा है तो हिंदी में जरूर ध्यान दीजिएगा। पॉइंट टू पॉइंट हर चीज़ को ध्यान देना है। तो क्या है तार माध्यम मतलब गाइडेड मीडिया। क्वेश्चन ये भी आता है गाइडेड मीडिया क्या होता है, अनगाइडेड मीडिया भी क्या होता है। तो मैं डाटा सिंगल तारों के माध्यम से प्रवाहित होता है, मतलब तार के द्वारा डाटा एक जगह से जगह दूसरी जगह भेजा जाता है। इन तारों के द्वारा डाटा का संचार किसी विशेष पथ से होता है। यह तार कॉपर, टिन या सिल्वर के बने होते हैं। तो अभी सीखें, देखेंगे क्या क्या है। सामान्यतः यह तीन प्रकार के होते हैं, ईथरनेट केबल या फिर उनको कहते हैं twisted pair cable, coaxial cable या फिर फाइबर ऑप्टिकल केबल। अब इनके बारे में वन बाय वन हम पढ़ना चालू करते हैं यहाँ से। नंबर वन है ईथरनेट केबल या ट्विस्टेड पेयर केबल। तो ये होती क्या है, इस प्रकार के तार में आपस में, इस प्रकार के केबल में तार आपस में उलझे होते हैं। तो चलिए पहले डायग्राम देख लें तो जल्दी समझ में आ जाएगा। आप ये देख पा रहे हैं यहाँ पे, ध्यान से देखिएगा कि चलो मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ तो जल्दी समझ में आएगा कि मैटर क्या है हमारा। कि यहाँ पर आप देख रहे हो कि आपस में ये जुड़े हुए हैं, लिपटे हुए हैं। ओके, चलिए अब वापस थ्योरी पे आते हैं और थ्योरी कंप्लीट करते हैं अपनी। तो इस प्रकार के केबल में, केबल थोड़ा ऐसे है, केबल में तार आपस में उलझे होते हैं जिसके ऊपर एक कुचालक पदार्थ तथा एक जिसे जैकेट कहते हैं लगा होता है। देखिए हर जगह आप देख सकते हो यहाँ पे इनके ऊपर भी एक पदार्थ है, इसके ऊपर भी एक पदार्थ है और इसके ऊपर भी एक पदार्थ है। जो ये जैकेट है, ये सील्ड है। चलिए आगे देखते हैं। दोनों में से एक तार सिग्नल को प्राप्त करता है, यानी प्राप्त करता तक, यहाँ भी मैंने गलत कर दिया, करता यहाँ पे करता प्राप्त करता तक पहुंचाने के लिए दूसरा अर्थिंग के लिए उपयोग किया जाता है। इस केबल का प्रयोग छोटी दूरी में डाटा संचार के लिए करते हैं। इस तार का प्रयोग लोकल एरिया नेटवर्क में किया जाता है। कंप्यूटर से टेलीफोन लाइन को जोड़ने के लिए मॉडम में ऐसी तार का प्रयोग किया जाता है या इसी तार को जोड़ा जाता है। तो आप मॉडम के लिए आप इसको प्रयोग कर सकते हैं और आपने देखा भी होगा। चलिए आगे की तरफ देखते हैं। कोएक्सियल केबल, यह केबल के द्वारा उच्च आवृत्ति वाले डाटा को संचारित किया जाता है। तो जरा मैं इसको डायग्राम के द्वारा दिखा दूं। यह केवल उच्च गुणवत्ता गुणवत्ता का संचार माध्यम है, मतलब ये केबल आ, केबल हो गया, वैसे ये केबल है। ओके, तो गुणवत्ता का संचार माध्यम में ये अच्छी क्वालिटी देता है। इस केबल के केंद्र में ठोस तार होता है, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ठोस तार दिया हुआ है जो कुचालक तार से घिरा होता है, मतलब तार से घिरा होता है। इसमें कुचालक तार के ऊपर तार की जाली बनी होती है। जाली की बात करें तो ये जाली ही में आ जाता है। यह ट्विस्टेड पेयर केबल की अपेक्षा की अपेक्षा महंगा होता है, किंतु इसमें अधिक डाटा के संचार की क्षमता होती है। इसका प्रयोग टेलीविजन नेटवर्क में किया जाता है। तो आप अपने घर में देखते ही होंगे कि आपके यहाँ टीवी होती है और टीवी में आ, आपके यहाँ जो डिश लगी हुई है उसमें इसी तार का प्रयोग किया जाता है। तो नहीं देखा हो तो आज जरूर देखना, ध्यान से देखना। फाइबर ऑप्टिकल केबल, थोड़ा इसको भी देख लेते हैं। ये कुछ इस तरह होती है, ये आपने नहीं देखी है और आजकल नेटवर्किंग में इसी को यूज किया जाता है। आप इंटरनेट डेली चलाते हैं। ऑप्टिकल फाइबर केबल संचार का आधुनिक साधन है, मतलब आधुनिक में इसी को यूज किया जाता है। इसका प्रयोग अधिकांशतः इंटरनेट सुविधा सुविधा उपलब्ध कराने के लिए किया जाता है। ऑप्टिकल फाइबर केबल पतला व लचीला माध्यम होता है। इस यह प्रकाश की किरण को ग्रहण करके उसका चालन कर सकता है, मतलब इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है और इसके जो गुण हैं वो भी बहुत अच्छे हैं। ऑप्टिकल फाइबर केबल कांच के बाल जैसे महीन होते हैं। आप ये देख पा रहे हो छोटे छोटे तार जो दिख रहे हैं ये बाल जैसे महीन है। इस केबल में दो परतें होती हैं जिन्हें क्रमशः क्रोड और ट्रेडिंग कहते हैं। इसमें डाटा प्रेषण की क्षमता कोएक्सियल केबल से 10 गुना अधिक होती है, मतलब इससे भी बहुत ही अच्छा होता है। कोएक्सियल केबल का भार ऑप्टिकल फाइबर केबल से 20 गुना अधिक होता है। जाहिर सी बात होगा क्योंकि उसकी क्वालिटी अच्छी है। आप देख सकते हो ये कितना थिक है और ये कितना पतला सा मिल जाता है। और आप इसको अपने घर में जरूर देखना, टीवी में लगा हुआ होगा। चलिए आगे की तरफ देखते हैं। बेतार संचार माध्यम, देखिए अभी गाइडेड मीडिया हो गया, अब अनगाइडेड मीडिया हो गया जो आप रेगुलर बेस पे यूज कर ही रहे हो। थोड़ा जब आप डायग्राम देखें समझ जाएंगे कि आप लोग फोन वोन चला रहे हो तो ये बेतार संचार माध्यम का ही साधन है। चलिए बात करते हैं। बेतार संचार माध्यम द्वारा डाटा का संचरण विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में किया जाता है। इसमें किसी भौतिक माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है, फिजिकली इसमें किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती। इस विधि में सिग्नलों का प्रसारण सामान्य रूप से वायु के माध्यम से किया जाता है। तो आप फोन चला रहे हो, फोन में आपको सिग्नल्स मिल रहे हैं, वायु के माध्यम है कहीं ना कहीं। यदि यह सिग्नल उन सभी प्राप्तकर्ता उपकरणों द्वारा ग्रहण किए जाते हैं जिनके पास उन सिग्नलों, ये ला है ना कि आ है, सिग्नलों को ग्रहण करने की क्षमता है, जैसे मोबाइल। आप मोबाइल चलाते हो, जीता जागता उदाहरण आपके हाथ में है। मेरी वीडियो भी साथ आप मोबाइल से देख रहे होंगे। चलिए लाइक जरूर करना, ओके। सामान्य रूप से बेतार संचार माध्यम को तीन भागों में वर्गीकृत किया जाता है: रेडियो तरंगें, माइक्रोवेव तरंगें और इंफ्रारेड तरंगें। थोड़ा इनका एग्जाम्पल भी समझ लेते हैं और देख लेते हैं है क्या। सबसे पहले रेडियो तरंगे की बात करते हैं हम।
जब दो टर्मिनल रेडियो आवृत्ति के माध्यम से सूचना का आदान प्रदान करते हैं तो इस प्रकार के संचार को रेडियो वेव ट्रांसमिशन कहा जाता है, रेडियो वेव ट्रांसमिशन कहा जाता है। यह तरंगें सर्वदिशात्मक होती हैं, मतलब चारों दिशाओं में चलने वाली होती हैं। यह लंबी दूरी के संचार के लिए प्रयोग की जाती हैं। रेडियो तरंगें, रेडियो का नाम आपने सुना ही होगा, वैसे एफएम भी है इसी में। यह तकनीकी सस्ती होती है, परंतु इस पर बरसात, धूल आदि का बुरा प्रभाव पड़ता है। मतलब जब बरसात हो जाती है तो इसके सिग्नल खत्म से होने लग जाते हैं और प्रॉब्लम आती है। इसका प्रयोग एफएम रेडियो, देखो एफएम का नाम आ गया, तथा मोबाइल सिग्नल में किया जाता है। ओके, चलिए आगे की तरफ चलते हैं। माइक्रोवेव तरंगें, माइक्रोवेव तरंगें क्या होती हैं? इस सिस्टम में सिग्नल बिना किसी माध्यम के रेडियो सिग्नल की भांति संचारित होता है। है तो रेडियो सिग्नल की तरह इस सिस्टम में सूचना का आदान प्रदान आवृत्तियों के माध्यम से किया जाता है। मैंने आवृत्ति थोड़ी बहुत हिंदी में मिस्टेक हो गई है, एडजस्ट करेंगे। आवृत्ति लिखा हुआ है ये। इनकी आवृत्ति 0.3 गीगा हर्ट्ज से 300 गीगा हर्ट्ज के मध्य होती है। यह एकल दिशात्मक, एकल दिशात्मक होती है। ओके, इसका प्रयोग सेल्यूलर नेटवर्क तथा टेलीविजन ब्रॉडकास्टिंग में किया जाता है। ओके, तो आगे की तरफ चलते हैं। होप सो आपको समझ में आ रहा होगा, नहीं आ रहा होगा तो इस टॉपिक को मुझे बताइएगा, इसके ऊपर मैं बाद में एक सिंगल वीडियो बना के आपको मैं क्लियर कर दूंगा। इंफ्रारेड तरंगें, देखिए आप डेली यूज करते हो बट आपको पता नहीं ना ये क्या है, आज पता चल जाएगा ये है क्या। इंफ्रारेड वेव छोटी दूरी के संचार के लिए प्रयोग में लाई जाने वाली उच्च आवृत्ति की तरंगें हैं। आप मतलब समझिए कहाँ है, यह तरंगें ठोस ऑब्जेक्ट जैसे दीवार आदि के आर पार नहीं जा सकती, बट यूज क्या होती हैं? आप लोग टीवी रिमोट डेली चलाते हो, वायरलेस स्पीकर भी चलाते हो, ब्लूटूथ जैसी चीज़ें चलाते हो, तो यहाँ पर कौन सी यूज होती है हमारी इंफ्रारेड तरंगें। आपको बहुत कुछ सीखने मिल रहा है कि आप अपने टीवी रिमोट में कौन सी तरंगों का यूज कर रहे हो, इंफ्रारेड तरंगों का यूज कर रहे हो। तो इस तरह हमारा दूसरा क्वेश्चन भी क्लियर होता है। मैं फिर से बोल रहा हूँ कि इसमें से अति लघु, लघु, बहुविकल्पीय प्रश्न कंप्लीट होते जाएंगे। चलिए अगली बात करते हैं, मॉडेम क्या है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसे कहाँ और क्यों उपयोग करते हैं। मॉड्यूलेशन तथा डीमॉड्यूलेशन क्या है, ये इसी का पार्ट है। डिजिटल ट्रांसमिशन तथा एनालॉग ट्रांसमिशन को समझाइए, मोस्ट इंपोर्टेंट है। इनमें से कुछ ना कुछ आएगा, थोड़ी बहुत मेरी गारंटी भी है, हालांकि पेपर मैंने नहीं बनाया, बोर्ड बनाएगा। चलिए आगे देखते हैं मॉडम क्या है। पहला तो मॉडम की शक्ल देख लीजिएगा, निश्चित तौर पर आपने कहीं ना कहीं देखा होगा और नहीं देखा होगा तो अब आप इसको ध्यान देने लग जाएंगे। ये कहाँ है, जहाँ इंटरनेट चल रहा है तो अक्सर वहाँ पाया जाता है। ओके, मॉडम एक प्रकार का यंत्र होता है, यंत्र ही है आपके सामने रखा हुआ है। मॉडम का पूर्ण रूप मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर है। मॉडम कंप्यूटर द्वारा प्राप्त डिजिटल सिग्नलों को सिग्नलों को एनालॉग सिग्नलों में परिवर्तित करता है। आप समझ गए ना इसका प्रयोग क्यों होता है, डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में परिवर्तित करने के लिए किया जाता है, या फिर यह एनालॉग सिग्नल किसी माध्यम द्वारा होते हुए किसी दूसरे मॉडम पर पहुंच जाते हैं, जहां यह पुनः एनालॉग सिग्नलों को डिजिटल सिग्नलों में परिवर्तन करता है। समझ चुके होंगे, जो कंप्यूटर द्वारा ग्रहण किए जाते हैं। तो एनालॉग सिग्नल और डिजिटल सिग्नल को भी हम समझ जाएंगे। अभी आगे चलते हैं, मॉड्यूलेशन क्या होता है, क्वेश्चन मैंने अभी बताया मॉड्यूलेशन क्या होता है, तो आप ऊपर ही पढ़ा था हमने, डिजिटल सिग्नलों, फिर से गलती हो गई, कोई बात नहीं, एडजस्ट करेंगे। सिग्नलों को संचार माध्यमों पर भेजने के लिए एनालॉग सिग्नलों में बदलने की प्रक्रिया को मॉड्यूलेशन कहते हैं। सिंपल सी भाषा में डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में परिवर्तित करने की क्रिया ही हमारी क्या कहलाती है, मॉड्यूलेशन कहलाती है। मॉड्यूलेशन आमतौर पर विद्युत चुंबकीय संकेतों में प्रयोग किया जाता है, जैसे रेडियो है, कंप्यूटर है। हमारा कंप्यूटर कौन से सिग्नल यूज करता है? हमारा कंप्यूटर डिजिटल सिग्नल यूज करता है। आप इस बात को याद रखेंगे, ठीक है। ये तीन प्रकार के होते हैं। आयाम मॉड्यूलेशन, इसको ध्यान रखिएगा, शायद क्वेश्चन ये भी आ जाए कि आयाम मॉड्यूलेशन, आवृत्ति मॉड्यूलेशन तथा चरण चरण मॉड्यूलेशन क्या है या मॉड्यूलेशन कितने प्रकार का होता है, तो जरा ध्यान से रखिएगा। मॉड्यूलेशन तीन प्रकार का होता है, आयाम, आवृत्ति और चरण मॉड्यूलेशन। शॉर्ट में हो सकता है, तो चलिए आगे चलते हैं, ध्यान रखेंगे, आगे बढ़ते जाएंगे। डीमॉड्यूलेशन क्या होता है? एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में परिवर्तित करने की क्रिया डीमॉड्यूलेशन कहलाती है। बहुत इजी डेफिनेशन से, प्रॉब्लम नहीं है। डीमॉड्यूलेशन एक मॉड्यूलेटर डिवाइस है से वास्तविक जानकारी प्राप्त करने वाली प्रणाली है। डीमॉड्यूलेशन एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक सर्किट होता है जो किसी डाटा को रिसीव करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। डीमॉड्यूलेशन सबसे पहले रेडियो रिसीवर में प्रयोग किया गया था, रेडियो रिसीवर में प्रयोग किया गया था। ज़्यादा टफ नहीं है, फिर से कह रहा हूँ, समझ में ना आए तो मुझे क्वेश्चन जरूर करना, कमेंट में जरूर लिख भेजना, मैं डिटेल में फिर से समझाऊंगा इसको। एनालॉग सिग्नल के अंतर्गत संचालन, देखो एनालॉग ट्रांसमिशन क्या होता है, क्वेश्चन अभी मैंने वापस कर रहा हूँ और मैं यहाँ पर देख रहा हूँ कि डिजिटल ट्रांसमिशन, एनालॉग ट्रांसमिशन को समझाइए। तो चलिए आगे तरफ चलते हैं और इसी को ही समझेंगे। सबसे पहले एनालॉग ट्रांसमिशन है। एनालॉग ट्रांसमिशन एनालॉग सिग्नल के अंतर्गत संचालन होता रहता है, इसमें कंटिन्यू संचालन होता रहता होता रहता है, जैसे प्रकाश है, ध्वनि है अथवा रेडियो तरंगें माध्यमों में होता है। एनालॉग सिग्नल के आयाम एम्पलीट्यूड को वोल्ट तथा आवृत्ति को फ्रीक्वेंसी को हर्ट्ज में मापा जाता है। देखो मैं इसका डायग्राम ही दिखा दे रहा हूँ आपको, ये आपका डायग्राम है एनालॉग सिग्नल का। चलिए आगे देखते हैं। अधिक दूरी में सूचनाओं के संचार के लिए आजकल सस्ता माध्यम टेलीफोन लाइन का प्रयोग किया जाता है। टेलीफोन लाइनों के द्वारा एनालॉग सिग्नल भेजा जाता है। टेलीफोन एनालॉग सिग्नल भेजता है, कंप्यूटर और डिजिटल सिग्नल को कैच करता है। चलिए देखते हैं डिजिटल, चलिए डिजिटल ट्रांसमिशन को खत्म कर लेते हैं, पढ़ लेते हैं। डिजिटल सिग्नल डिजिटल ट्रांसमिशन में वोल्टेज की पल्स को बाइनरी डिजिट जीरो तथा एक द्वारा, ये वैसे न्यूमेरिक एक है, ठीक है, एक द्वारा दर्शाया जाता है। डिजिटल जीरो का मतलब बंद ऑफ होता है तथा एक का मतलब चालू ऑन होता है। मतलब आप देखते हो कि आपके जब भी आप कोई ऐसी डिजिटल डिवाइस देखते हो, इसी बटन में आप देखा होगा कि कुछ इस तरह का मार्क बना होता है ऑन और ऑफ के लिए। चलिए देख लेना आप आज जाके, ठीक है। इसका अर्थ विद्युत के प्रवाह की अनुपस्थिति तथा उपस्थिति से होता है। मतलब इसमें अगर विद्युत है तो वन मतलब ऑन है, नहीं है तो ऑफ है। सिंपल सी बात है। कंप्यूटर द्वारा डिजिटल सिग्नल का प्रयोग किया जाता है, जो मैं आपको बार बार समझा रहा हूँ। सभी सूचनाओं को टेलीफोन लाइन के द्वारा संचार करना हो तो डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल के रूप में परिवर्तित करना आवश्यक है। मतलब एनालॉग सिग्नल बहुत जरूरी है। तो वही अपना मॉडम काम करा जाता है, मॉड्यूलेटर एंड डीमॉड्यूलेटर। तो इसका डायग्राम कुछ ऐसे है कि आपके सामने तो डिजिटल सिग्नल है कुछ इस तरह जाते हैं और एनालॉग सिग्नल यूँ गोलाई में ही जाते हैं। चलिए आगे देखते हैं। ये क्वेश्चन भी हमने खत्म कर लिया। देखिए सूचना का क्वेश्चन की बात करूं तो मैं इसको खास इंपॉर्टेंट मानता नहीं, लेकिन खड़े बैठे इसको याद कर लीजिएगा, थोड़ा पढ़ना ही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सूचना क्या है, डेली आप सूचना का वर्क कर रहे हो। डाटा को यदि किसी विशेष क्रम में व्यवस्थित किया जाए तो उससे जो उपयोगी अर्थ निकाला जाता है उसे हम सूचना कहते हैं। उदाहरण के लिए यदि किसी डाटा को जैसे क्रमांक, छात्र संख्या, छात्र का नाम यदि व्यवस्थित करके कक्षा के छात्रों का परिणाम निकाला जाता है तो उसे व्यवस्थित रूप में प्रस्तुत किया जाए तो हम उसे सूचना कहते हैं। मतलब किसी कार्य को आप सही ढंग से कर रहे हो। दूसरे एग्जाम्पल में ले लें कि आप बैंक में जा रहे हो, बैंक में अगर आपको आपका बैंक बैलेंस सही तरीके से देखने मिल जाए तो ये भी एक तरीके की सूचना हो जाएगी। तो चलिए आगे देखते हैं सूचना में और क्या क्या है। सूचना की विशेषता क्या है। नंबर वन, सूचना की विशेषता है पूर्णता, कंप्लीटनेस होना चाहिए। मैं फिर से एग्जाम्पल बता रहा हूँ कि आप बैंक में जा रहे हो, बैंक में आपका कितना पैसा आया कितना गया ये तो दिखा रहा है, लेकिन अब कितना बचा वो नहीं दिखा रहा है। तो इसी बेस पर इसको कंप्लीट कर लेते हैं, क्योंकि अब जो मैं पढ़ा रहा हूँ वो कंप्लीट नहीं होगा तो फिर मेरी सूचना तो अधूरी रह जाएगी ना। तो इसी को हम पूरे पूरा करेंगे। यदि सूचना अपूर्ण हो और उसकी उपलब्धता एवं शुद्धता के गुण व्यर्थ हो जाते हैं, सूचना अपूर्ण होती है तो कोई मतलब की बात नहीं है। आपको रिजल्ट दिखा रहे हैं, रिजल्ट में आपके मार्क्स तो दिखा दिए लेकिन परसेंटेज नहीं दिखा रहे, तो कोई मतलब नहीं बनता है। यदि सूचना अपूर्ण हो तो उसका परिणाम घातक सिद्ध हो सकता है। सही बात है, अपूर्ण हो तो मालूम पड़ा कि आपका रिजल्ट है वो पास आया और हमने कह दिया फेल है, जाहिर सी बात है दुर्घटना हो सकती है, क्योंकि सूचना ही अपूर्णता का कारण कभी-कभी गलत निर्णय भी लिए जा सकते हैं। सही तथा शुद्ध सूचना को ही सही समय पर उपलब्ध कर कराना ही कंप्यूटर का पूर्ण उद्देश्य होता है। होप सो कि इस मैटर को तो आप क्लियर समझ गए होंगे, इसको याद करने की भी इतनी जरूरत नहीं है, मतलब आपको एक बार में याद हो जाएगा। समयबद्धता, समय से मिलनी चाहिए। रिजल्ट आपका 2020 में तो 2020 में आना है और आपको 21 23 में जाके मिले तो आपकी टेंथ तो बेकार हो जाएगी। चलिए फिर भी एग्जाम्पल है जो भी है। सूचना ऐसी होनी चाहिए जब उसकी आवश्यकता हो वह बिना समय नष्ट किए आपको मिल जाए। वाह क्या बात है। चलिए शुद्धता की बात करें तो शुद्धता की बात करते हैं। शुद्धता का अर्थ है सही सूचना, मतलब आपको सही सूचना मिलनी चाहिए। कोई भी सूचना कितनी शुद्ध है यह सूचना के प्रकार एवं उपयोग पर निर्भर करता है। उदाहरण के तौर पर बैंकों में आंकड़ों की 100% शुद्धता की आवश्यकता होती है। अगर वहां आपका एक जीरो गायब हो जाए ना, वन लाख में अगर एक जीरो गायब हो जाए तो टेन थाउजेंड रह जाते हैं, तो कितना नुकसान हो जाता है ना। चलिए विश्वसनीय की बात करें तो विश्वास भी बहुत जरूरी है।
विश्वास रखिए कि जो मैं वीडियो करा रहा हूँ पक्का कुछ ना कुछ फंसेगा और ज़्यादातर फंसेगा ही, मैं भी मेहनत कर रहा हूँ। चलिए, विश्वसनीयता भी सूचना का एक महत्वपूर्ण है। यदि सूचनाओं को विभिन्न परिस्थितियों में समान रूप से प्रयोग किया जाए तो उनकी एकरूपता के कारण ही सूचना विश्वसनीयता कहलाती है। संक्षिप्तता, देखो शॉर्ट में बात हो जाए, आप आजकल हम भी बिजी आप भी बिजी, शॉर्ट में अगर बात हो जाए तो सबसे अच्छी बात है कि सूचना हमेशा संक्षिप्त व पूर्ण रूप से उपलब्ध होनी चाहिए। बड़ी सूचना होगी कौन इतना ध्यान दे रहा है। तो अब बात करते हैं लघु उत्तरीय प्रश्न। वाह, लॉन्ग हमने कंप्लीट कर लिए, तो अभी लॉन्ग कंप्लीट कर लिए तो अब लॉन्ग में से शॉर्ट बनने वाले हैं और कुछ शॉर्ट नहीं बनने तो मैं उनके आंसर आपको यहाँ पर दे दूंगा। तो लघु उत्तरीय और अति लघु उत्तरीय हम दोनों की बात करेंगे। तो यहाँ पे बैंडविड्थ की बात करेंगे। देखिए बैंडविड्थ मैंने नहीं समझाया तो मैंने इसको एक्सप्लेन कर दिया है। किसी संचरण माध्यम द्वारा भेजी जा सकने वाली आवृत्ति की सीमा को बैंडविड्थ कहते हैं, या फिर कहें किसी भी माध्यम द्वारा सभी आवृत्तियों को नहीं भेजा जा सकता है, यानी जितनी भी हमारी आवृत्ति हैं उनको हर किसी माध्यम द्वारा नहीं भेज सकते हैं, अतः उन आवृत्तियों की सीमा जो किसी माध्यम द्वारा भेजी जा सकती है उन्हें बैंडविड्थ कहते हैं। तो ये क्वेश्चंस मैंने लॉन्ग में नहीं था, शॉर्ट में ही है, तो शॉर्ट में ही कंप्लीट करा दिया है। प्रोटोकॉल ही मैंने उसमें नहीं था, ये नेटवर्किंग में ही आ जाता है। मैं इंटू से कि संचार माध्यम थोड़ा प्रोटोकॉल की जरूरत पड़ती है, आप किस प्रोटोकॉल से मैसेज कर रहे हो, तो प्रोटोकॉल भी मैंने समझा दिया, ये भी इंपॉर्टेंट में आ जाता है। कुछ ना कुछ इनमें से बहुविकल्पीय या कोई ना कोई क्वेश्चन फंस जाएगा आपका। प्रोटोकॉल, कंप्यूटर प्रोटोकॉल कम्युनिकेशन के नियम के संग्रह को कहते हैं। मतलब आप कंप्यूटर को कोई डेटा भेज रहे हो, किस नियम में, कोई ना कोई नियम में डाटा भेज जा रहा है, उसको ही हम क्या कहते हैं, प्रोटोकॉल कहते हैं। कोई सूचना या डाटा एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में ट्रांसमिट या प्रेषित होता है या होती है तो यह प्रेषण ट्रांसमिशन कुछ नियमों के अनुसार होता है। इसे निम्नलिखित उदाहरण है, मैंने कहा था इसको उदाहरण भी चाहिए हमें। एक्स पॉइंट वन टू, यह प्रोटोकॉल विभिन्न कंपनियों के मध्य दस्तावेज मतलब डॉक्यूमेंट के आदान प्रदान संबंधी कार्यों के लिए लागू किया गया है। मतलब कोई भी कंपनी जो पर्सनल काम कर रही है, अपने पर्सनल का मतलब है कि अंतर्गत, मतलब एक कंपनी अपने ही डाटा को आदान प्रदान करे, तो एक्स पॉइंट वन टू की बात करेंगे। एक्स पॉइंट टू फाइव यह सार्वजनिक डाटा नेटवर्क के लिए इंटरफेस निर्धारित करता है, मतलब सार्वजनिक मतलब सभी के लिए है। टीसीपी और आईपी की बात करें, टीसीपी का अर्थ है ट्रांसमिशन, अर्थ नहीं है इसका पूरा नाम भी है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, और आईपी इंटरनेट प्रोटोकॉल, इसका मतलब है, मतलब का मतलब आ, इसका पूर्ण रूप है, फुल फॉर्म है। यह नियमों का एक समूह है जो इंटरनेट कैसे कार्य करता है यह निर्णय करता है। टीसीपी आईपी यह दो कंप्यूटर के बीच सूचना स्थानांतरण और संचार को संभव करता है। इनका प्रयोग डाटा के सुरक्षित ढंग से भेजने के लिए किया जाता है। टीसीपी की भूमिका डाटा को छोटे-छोटे भागों में बांटने में की जाती है और आईपी इन पैकेट पर लक्ष्य स्थल पर पता अंकित करता है। मतलब टीसीपी क्या करता है कि जो भी सूचना है उनको छोटे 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 पैकेट्स में बांट देता है। पैकेट्स देखिए तो इंटरनेट है, थोड़ा ये भी अपना काम करता है, और कहाँ पहुंचना है इसको आईपी कंफर्म करता है। ये आईपी एड्रेस होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल, तो प्रोटोकॉल हो गया हमारा। ओके, तो अब बात करते हैं आगे।
H T T P hyper text transfer protocol, इसका पूरा नाम मैंने आपको अभी भी बताया। इसका प्रयोग इंटरनेट पर फाइलों को भेजने तथा प्राप्त करने में किया जाता है। आप कोई गाना डाउनलोड करते हो, आप कोई फाइल सेंड करते हो, तो यहाँ एच टी टी पी का प्रयोग होता है। होप सो कि समझ में आया होगा। अब देखते हैं सूचना किसे कहते हैं। ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को, सूचना किसे कहते हैं। स्टार्टिंग में ही लॉन्ग में करवा दिया है, अगर आपको नहीं पता तो वापस जाइए और उसको फिर सूचना को पढ़िए। शॉर्ट में बता रहा हूँ, शॉर्ट में भी आ सकता है, लॉन्ग में भी आ सकता है। शॉर्ट आप अपने अकॉर्डिंग लिखेंगे, एक दो लाइन का या एक लाइन का, और थोड़ा लघु हो जाएगा तो कम से कम पाँच छः सात लाइन का हो जाएगा। और, और लॉन्ग तो आपको पता है ही कि वो आठ नंबर का है, तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा लिखेंगे। डाटा किसे कहते हैं, मैंने लॉन्ग में करवा दिया है, आप इसको भी कंप्लीट करेंगे। प्राप्तकर्ता किसे कहते हैं, ये भी आप जानते हो, जो मैसेज को प्राप्त करता है। प्रेषक किसे कहते हैं, जो मैसेज को भेजता है। संचार सिस्टम पर टिप्पणी लिखी है, तो संचार सिस्टम मैंने सबसे पहले ही करा दिया है, लॉन्ग में मैंने कराया है। लॉन्ग मैंने लॉन्ग क्यों कराए हैं, मैंने इसलिए कराए हैं कि आप शॉर्ट को आसानी से कर सको, और जाहिर सी बात है लॉन्ग याद कर लोगे तो शॉर्ट ऑटोमेटिक याद हो जाते हैं, लॉन्ग में से शॉर्ट निकलते हैं। संचार के प्रकार को संक्षेप में समझाइए। संचार कितने प्रकार के होते हैं? संचार दो प्रकार के, गाइडेड मीडिया और अनगाइडेड मीडिया। बेतार संचार पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखी है, मतलब अनगाइडेड मीडिया पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखी है, ये भी लॉन्ग में है हमारे, तो लॉन्ग में पढ़ लेंगे। और एक बार खुद वीडियो देखने के बाद खुद वीडियो को रोकेंगे और सोचेंगे कि आपने क्या पढ़ा और क्या समझ में आया। और ये क्वेश्चन बता रहा हूँ कि इनमें से कोई ना कोई फंसने वाले हैं इस बार भी। कम्युनिकेशन कितने प्रकार के होते हैं, कम्युनिकेशन के अनुप्रयोग लिखिए, तो इसके बारे में बात करेंगे कि कम्युनिकेशन कितने प्रकार के होते हैं, ये वहाँ लॉन्ग में नहीं था। कम्युनिकेशन मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, एक मौखिक जो आप मुँह से बोल के करते हो, एक लिखित जो आप लिख कर करते हो। किसी भी डाटा अथवा सूचनाओं का मौखिक रूप से आदान प्रदान मौखिक कम्युनिकेशन कहलाता है। जैसा इसका नाम है वैसे काम है, ये विभिन्न माध्यमों से किया जा सकता है या करते हैं, जैसे टेलीफोन, आप मुंह से बात करोगे लिखित में तो खैर टेक्स्ट मैसेज है वो बात अलग है, इंटरकॉम भी है, मोबाइल फोन है या फिर वॉइस चैट है। लिखित की बात करें तो किसी डाटा अथवा सूचनाओं का लिखित रूप से आदान प्रदान लिखित कम्युनिकेशन कहलाता है। यह विभिन्न माध्यमों से किया जाता है, जैसे पत्र है, फैक्स है, पेजर मशीन होती है एक, और ईमेल है। ई कहाँ गायब हो गया, चलो मैं लिख देता हूँ ईमेल आदि। चलिए आगे की तरफ देखते हैं, ये लिखित की बात हो गई है। अब बात करते हैं हम आगे और कौन क्वेश्चन है। कम्युनिकेशन के अनुप्रयोग। अनुप्रयोग का मतलब होता है कि इसका प्रयोग कहाँ नहीं है, ये नहीं होता। अनुप्रयोग का मतलब है कि मेनली इनका प्रयोग किसमें किया जाता है। जैसे इलेक्ट्रॉनिक बैंकिंग सेवा है, शॉपिंग में भी करते हैं, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में करते हैं, वायुयान में करते हैं, रेलवे आरक्षण में भी करते हैं, पत्राचार में करते हैं, ई एजुकेशन में हम कम्युनिकेशन का प्रयोग करते हैं। वायरलेस कम्युनिकेशन क्या है, मतलब गाइडेड मीडिया क्या है, इसका मैंने लॉन्ग में करवा दिया, तो शॉर्ट आप खुद बनाएंगे, समझ लेंगे इसको। बहुविकल्पी प्रश्न, अब बहुविकल्पी प्रश्न मैं उन्हीं में से ही पूछूंगा जो पिछले मैंने लॉन्ग करा दिए, शॉर्ट करा दिए, और उसी में से ही आते हैं, बाहर कहाँ जाएंगे वो, आप चैप्टर के बाहर कोई चीज़ नहीं जाती है, आप ध्यान से पढ़िएगा। नंबर वन, डाटा स्थान से दूसरे स्थान, मतलब यहाँ पे एक स्थान कहाँ रह गया, एक स्थान होगा ऐसा एक मैं लिख देता हूँ अपनी तरफ से। एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजना क्या कहलाता है? डाटा स्थानांतरण नहीं कहलाएगा, डेटा संचरण कहलाएगा। कंप्यूटर नेटवर्क नहीं और कंप्यूटर संचार भी नहीं कहलाएगा। ओके, एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में परिवर्तित होना क्या कहलाता है? सोचिए, वीडियो को पॉज कीजिएगा, मैं उसके बाद बताऊंगा। इसको बोलते हैं डीमॉड्यूलेशन। चलिए, इनमें से प्रोटोकॉल नहीं है। मैंने लॉन्ग में प्रोटोकॉल करवाया था, टीसीपी आईपी है, एचटीटीपी पढ़वाया था, एक्स पॉइंट टू फाइव भी लिखवाया था, आईएसपी ये होता है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, मतलब जो इंटरनेट की सर्विस प्रोवाइड कराते हैं वो होते हैं इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। तो मैं इसमें से एक क्वेश्चन पूछ रहा हूं, मुझे कमेंट में लिख के जरूर बताइएगा इंटरनेट का मालिक कौन है। चलिए वो आपके ऊपर है, आप बताएंगे, अगली वीडियो में बता दूंगा। अगर आप क्वेश्चन कर देते हैं मुझसे कि सर मुझे मालिक बताइए, मैं बता दूंगा। किस ट्रांसमिशन में डाटा को प्रकाश तरंगों के रूप में प्रसारित किया जाता है? तो कोई एक केबल है जिसमें प्रकाश की गति से कम्युनिकेशन होता है, तो कॉपर तार नहीं हो सकता, कोएक्सियल केबल भी नहीं हो सकती, टेलीफोन लाइन भी नहीं हो सकती। कौन बचा? फाइबर ऑप्टिकल केबल, यहाँ कम्युनिकेशन सबसे तेज होता है। निम्नलिखित में से किस संचार गति सबसे अधिक होती है? सबसे संचार गति, देखिए प्रकाश की गति सबसे तेज होती है। प्रकाश की गति के लिए हमने अभी भी बात कही थी फाइबर ऑप्टिकल केबल, तो ऐसी कोई केबल मिल जाता है हमें? ऐसा कुछ नहीं मिल गया। तो देखिए केबल संचार हो सकता है, चलो देखते हैं। माइक्रो संचार, सैटेलाइट संचार। सैटेलाइट संचार क्यों होता है? आप देखते हो सेट, आप जब कॉलिंग करते हो तो एक जगह से दूसरी जगह कॉलिंग कितने सेकंडों में चली जाती है, बात भी सेकंडों में ही चली जाती है। तो ये किसकी वजह से हो पा रहा है अभी? हमारा सैटेलाइट संचार की वजह से ये हो पा रहा है। चलिए आगे की तरफ देखते हैं, आगे और भी है। सूचना की विशेषता है, सूचना देखिए हमने सूचना भी करवाया था, समय से मिलनी चाहिए, सही मिलनी चाहिए, सॉरी प्रासंगिकता होनी चाहिए, या ये सभी होनी चाहिए। तो भैया ये भी गलत, ये भी गलत, ये भी गलत, अब बचा ये सही है। ओके, नेक्स्ट करते हैं। प्राथमिक संचार मॉडल के प्रोसेस में कौन शामिल नहीं है? प्राथमिक संचार मॉडल में क्या क्या नहीं आता है? देखिए प्रेषक आता है क्योंकि मैसेज तो कोई ना कोई भेजेगा, मतलब ये क्वेश्चन गलत। प्राप्तकर्ता भाई रिसीविंग भी तो करेगा, चैनल किस माध्यम से भेजेगा ये भी। तो अब कौन नहीं आता है क्वेश्चन में है नहीं, तो नहीं तो स्टोरेज नहीं आता ना, ये स्टोरेज गलत है। चलिए आगे बात करते हैं। मौखिक कम्युनिकेशन किसके द्वारा होता है? टेलीफोन के द्वारा, हाँ होता है, मोबाइल भी करता है, इंटरकॉम भी करता है, ये सभी। चलिए तो मतलब हम सबकी सही की जगह एक सही कर देते हैं। चलिए आगे की तरफ देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा बेतार संचार का प्रकार नहीं है? ध्यान से सुनिएगा, बेतार संचार जिसमें तार नहीं आता है। रेडियो वेव, रेडियो वेव में तो तार नहीं आता है। ट्विस्टेड पेयर ये केबल होती है, चलो इसके बारे में बाद में सोचेंगे। माइक्रोवेव, यहाँ भी हमारा सिग्नल्स वर्क करते हैं। ब्लूटूथ, यहाँ ब्लूटूथ तो आप जानते हो, डेली फोन में यूज करते हो। तो कौन बचा? ट्विस्टेड पेयर, क्योंकि ये केबल होता है हमारा। निम्नलिखित में से किस का प्रसार क्षेत्र सबसे अधिक है, यानी सबसे ज्यादा एरिया कवर करता है?
तो बात करते हैं केबल संचार, माइक्रोवेव, सैटेलाइट। देखिए सैटेलाइट की बात फिर से करूंगा, इसका संचार क्षेत्र सबसे ज्यादा होता है, ठीक है। नेक्स्ट, परस्पर लिपटे तारों का युग्म कहते हैं। परस्पर तो आपको पता होगा कि आपस में एक दूसरे से तार लिपटे होते हैं, वो मैंने स्टार्टिंग में करवाया था, मैं आगे नहीं बढ़ूंगा, यहीं कह दूंगा ट्विस्टेड पेयर केबल, जिसमें हमारे परस्पर तार आपस में जुड़े हुए होते हैं। तो गाइस इसी के साथ हमारा चैप्टर फिनिश होता है और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching my video. मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो like कीजिए, share कीजिएगा, कमेंट भी कीजिएगा और पर्सनली मुझे कमेंट करके ये ज़रूर बताइएगा कि आपको कौन सा टॉपिक समझ में नहीं आया। और वीडियो अच्छी लगी हो तो नाइस कमेंट ज़रूर कीजिएगा। सो थैंक यू और मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में सेम इसी प्रोसेस में और इसी फॉर्म में हम जल्दी ही बोर्ड का सिलेबस कंप्लीट करेंगे।